वक्त के साथ रिष्टों के रूप बदलते हैं हर रिष्टे की एक नई परिभाशा होती है लेकिन वो रिष्टे अनमोल होते हैं जो बदलते वक्त के साथ भी वैसे ही रहते हैं और वही रिष्टा हमें देखने मिला कहानी घरगर की पारवती और उनकी इस देवरानी के बीच जो कहानी घरगर की के 14 साल के बाद भी इतना पक्का है और देखे ना इनकी ये रिष्टे की मजबूती ही है जो श्वेता को साक्षी के पास खीच लाई है वो भी सीधा नियू यॉक से और ये दोस्ती का नजारा हमें होली स्पेशल एपिसोड में देखने मिलेगा धंडाई और मस्ट गर्मा गरम छोले टिकी के साथ त्योहारों की थाली में वहती स्पेशल है क्योंकि एक तो होली का त्योहार आ गया है और साथ में आ गई है मेरी बहुत ही प्यारी प्यारी प्रेंड श्वेता तो I have decided कि आज मैं श्वेता के लिए होली का कुछ तयार करूगी अजी शीशयत की मुझे ठंडाई पिनी है और मुझे चार्ड ठाना एक टिकी कहानी है प्याजको लिए ये चीजे मैंने क्टी की है ये भीग्य हुए बादाम है एक मुक्टी के करीब ये मस्ट-मेलन के वीज है कहर बूजे के ये पिस्ता ये खसकस है जो मैंने भिगो के यह खाली वाली बड़ी सौफ है इसे भी भीगो के रखा है यह काली मेरच है इसे भी थोड़ा भीगो के रखा है मुझे चीनी भी डालनी है सही टाइम पर याद आगया है वरना आप लोग पकड लेते हैं I have to put ilaichi powder also in this यह उबले हुए आलु है और चार से पांच अलुबले के जब ठंड़ी होजाए अब बाला उसको पीई करके ऐसे मैंने घिसा हुआ है इसमें बहुत सारे मसाले जाएंगे नाल मिर्च जाएगी इसमें देन यह जीरा पाउडर है यह धनिया पाउडर गराम मसाला यह ते इके चममाच क्यूकि मिर्ची बढलेगा तो काफिय जाएगा यह मेल अच्छा सम बेसन, बेसन से वो अच्छा सा उसका बाइंडिंग अच्छी हो जाती है तो अलू की हो ही जाती है अपने अपर थोड़ा एक अच्छा क्रिस्पनेस आ जाता है उसमें एक ही कॉलोनी में भी रहते हैं, वी आपने जो होली है वो ओंस्क्रीन भी खेली है बहुत और और उस्क्रीन भी खेली है हुआ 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 है कुष को तो हुआ ह को ओंस्क्रीन टेंटा रहते हुआ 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 है हुआ है हुआ है वह बहुत मिस करती हुँ अ डिवाली पर लगता है जिसे कि भाग जाओं घर पे दस दिन के लिए इस नियुक्त करते हैं, कि यह एस बाद लोगों को मिलना, खाना यह नो जो जो छोटी शोटी चीजेशें वह था होती है, वो सब मिस्करते हुआ मैं पता है एक बात सीखी हूँ ये शो करते करते कि हमारे जो इंस्टिंक्ट के जो अंदाजे होते हैं ना कि ये इतना डाल दे ये इतना डाल दे वो almost correct होते हैं of course you need a basic idea जैसे you must have seen कि मुझे मेरे पास चमच नहीं थी चीनी डालते समय इस थंडाई के तरह हम उमीद करते हैं कि जैसे इनके ये दोस्ती का नजारा है सब जगा यू हे रिष्टों में मिठास घुलती जाएं मुंबे से निहा सावन के साथ ABP News Report यह ABP News आपको रखे आगे